नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा साल में होगी दो बार। व्यावसायिक भवनों का डेढ़ से तीन गुना बढ़ा Holding tax. BPSC TRE अभ्यर्थियों का OMR sheet हुआ जारी। अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस के अवसर पर माननीय मुख्यमंत्री का संदेश। कुलदीप यादव को लेकर पूर्व पाक कप्तान ने दिया बड़ा बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा साल में होगी दो बार। Bihar बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अब राज्य में माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा साल में दो बार आयोजित की जाएगी। बता दें कि इसको लेकर तैयारी भी शुरू कर दी गई है और जल्द ही इसकी तिथि भी जारी कर दी जाएगी। मालूम हो कि विभाग के द्वारा यह निर्णय इसलिए लिया गया है क्योंकि राज्य में माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में कई ऐसे विषय हैं जिसके लिए शिक्षक नहीं मिल पा रहे। ऐसे में शिक्षकों की कमी दूर करने के लिए यह पहल किया गया है। वहीं इसके अलावा बोर्ड के अध्यक्ष के द्वारा यह भी जानकारी दी गई है कि एसटीईटी 2023 का रिजल्ट 3 अक्टूबर को जारी करने का लक्ष्य रखा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह परीक्षा ऑनलाइन मोड में 4 से 18 सितंबर तक आयोजित की गई थी, जिसमें 4 लाख से अधिक अभ्यर्थी शामिल हुए थे। त्योहार से पहले एलपीजी गैस के बढ़े दाम। त्योहार से पहले Bihar में एलपीजी गैस के दामों में बढ़ोतरी कर दी गई है। बता दें कि 19 किलोग्राम वाले कमर्शियल एलपीजी गैस सिलेंडर के दाम में दो सौ नौ रुपए की बढ़ोतरी की गई है, जिसका असर अब आम आदमी की जेब पर पड़ने वाला है। हालांकि घरेलू एलपीजी सिलेंडर की कीमत में कोई बदलाव नहीं किया गया है, लेकिन आम लोगों पर भी इसका असर पड़ेगा। बता दें कमर्शियल एलपीजी गैस सिलेंडर का इस्तेमाल होटलों, रेस्टोरेंट और कैटरिंग वालों की ओर से किया जाता है। ऐसे में आने वाले त्योहारों में मिठाइयों और अन्य खाद्य पदार्थों की कीमत में भी इजाफा देखने को मिल सकता है और साथ ही होटलों में खाना खाने के लिए भी ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ सकते हैं। व्यावसायिक भवनों का डेढ़ से तीन गुना बढ़ा Holding tax. राज्य सरकार के द्वारा 25 सितंबर को अधिसूचना जारी कर नगर निगम सहित नगर परिषद और नगर पंचायत को यह जानकारी दे दी गई है कि शहरी क्षेत्र के गैर आवासीय यानी कि व्यावसायिक भवनों का Holding tax डेढ़ से तीन गुना तक बढ़ा दिया गया है। बता दें कि सबसे ज्यादा तीन गुना Holding tax की बढ़ोतरी शहरी क्षेत्र के hotel, bar, health club, gymnasium, club, विवाह हॉल, वाणिज्यिक कार्यालय, वित्तीय संस्थान, बीमा कंपनियों के कार्यालय, बैंक, निजी अस्पताल एवं नर्सिंग होम पर हुआ है। वहीं सांस्कृतिक एवं धार्मिक प्रकृति के स्थल, केंद्र एवं संस्थाएं को Holding tax देने से पूर्व की तरह ही छूट रहेगी। इसके अलावा निजी स्कूल, कोचिंग कॉलेज एवं छात्रावास के संचालकों को बढ़ोतरी के बाद पहले से दे रहे टैक्स का डेढ़ गुना देना पड़ेगा। उद्योग, कार्यशाला, वेयर हाउस, गोदाम के अलावा राज्य व केंद्र सरकार के वैसे सभी प्रतिष्ठान और उपक्रम जो वाणिज्यिक, व्यावसायिक एवं वित्तीय गतिविधियों में संलग्न है, ऐसे भवनों का Holding tax को बढ़ाकर सरकार के द्वारा दो गुना कर दिया गया है। मालूम हो कि जिन व्यावसायिक भवनों का तीन गुना टैक्स बढ़ा है, उन्हें बड़े दर से दस साल पहले का बकाया राशि भी देना पड़ेगा। और शहरी क्षेत्र के वैसे भवन जिसमें महज एक दुकान संचालित है, जिसका क्षेत्रफल 250 वर्ग फीट या इससे कम है, ऐसे भवनों के मालिक को पहले से जो टैक्स लग रहा था वही देना पड़ेगा।
Bihar के चार जिलों में ठनके ने ली आधा दर्जन लोगों की जान। एक बार फिर से Bihar में मौसम का मिजाज बदला हुआ है। पिछले कई दिनों से हो रही बारिश से लोगों को गर्मी से काफी राहत मिली है, तो वहीं कई लोगों को ठनका गिरने से मौत भी हो गई है। बता दें कि बीते दिन कोसी पूर्व Bihar में वज्रपात की चपेट में आकर कुल आधा दर्जन लोगों की मौत हो गई, जिसमें भागलपुर के तीन और मुंगेर, कटिहार और सुपौल के एक एक लोग शामिल है। इसके साथ ही बारिश की वजह से किसानों को भी कई जगह पर भारी नुकसान हुआ है। मालूम हो कि पश्चिमी चंपारण में गन्ने की फसल को क्षति पहुंची, वहीं औरंगाबाद और समस्तीपुर में विशालकाय पेड़ रास्ते में गिर गया। मोतिहारी में रेलवे ट्रैक पर पेड़ गिर गया, जिससे कि सड़क व रेल मार्ग का परिचालन बाधित रहा। वहीं कई जिलों में बिजली की आपूर्ति भी बंद रही। बता दें कि मृतक के आश्रितों के द्वारा जिला प्रशासन से मुआवजे की मांग की गई है, जिस पर नाथनगर सीओ स्मिता झा के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आने के बाद आपदा राहत के तहत मुआवजे के रूप में मृतकों के आश्रितों को चार लाख रुपए दिए जाएंगे। BPSC TRE अभ्यर्थियों का OMR sheet हुआ जारी। Bihar में कुछ महीने पहले देश में अब तक की सबसे बड़ी शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा बड़ी जानकारी दी गई है। बता दें कि आयोग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार BPSC TRE परीक्षा के अभ्यर्थियों का OMR sheet जारी कर दिया गया है। ऐसे में जो अभ्यर्थी इस परीक्षा में हिस्सा लिए थे वह आयोग की वेबसाइट पर आज यानी कि एक अक्टूबर से दस अक्टूबर तक अपनी OMR sheet डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि अभ्यर्थी को आंसर शीट डाउनलोड करने के लिए विभाग की website W W W dot online B P S C dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर अभ्यर्थी डैशबोर्ड में लॉगिन करना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आयोग की तरफ से सभी प्रश्नों के उत्तर पुस्तिका या कुंजी अपनी वेबसाइट पर पहले ही अपलोड कर दी गई थी। ऐसे में छात्र यहां से अपनी OMR sheet हासिल कर अपने द्वारा दिए गए उत्तर के विभाग के उत्तर कुंजी से मिलान कर सकते हैं और अपना मूल्यांकन स्वयं कर सकते हैं। साइबर ठग और बैंक कर्मियों को मिली भगत को लेकर ईओयू ने तेज की जांच। साइबर मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। वहीं अब साइबर ठगों के द्वारा उन खातों का भी इस्तेमाल किया जा रहा है जो ग्रामीणों से किराए पर लिए जाते हैं, ताकि वह ऐसे खातों में साइबर ठग की राशि निकाल कर डाल सके और अपने पैसे को बचा सके। इसको लेकर आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा किए गए जांच में कई मामले सामने आए हैं। दरअसल पूर्वी चंपारण स्थित कुंडवा चैनपुर के बीसवीं वाहिनी सशस्त्र सीमा बल में तैनात संजय कुमार यादव के साथ हुई ठगी में ऐसा ही मामला सामने आया है। इस मामले में गिरफ्तार राहुल कुमार के द्वारा पुलिस को बताया गया कि उसका दोस्त बैंक खाता, एटीएम कार्ड, चेकबुक उपलब्ध कराता था और इसके बदले दस से बीस हजार रुपए प्रति बैंक खाता दिया जाता था। वहीं बैंक खाता खुलवाने एवं फॉर्म भरवाने के लिए कई लड़कियों की भी मदद ली जाती है और लड़कियों को कमीशन दिया जाता है। बता दें कि मामले के सामने आने के बाद अब आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा अपनी जांच तेज कर दी गई है। गया में CUSB के दीक्षांत समारोह में शामिल होंगी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू।
उन्नीस अक्टूबर को सात सालों के बाद गया के पंचानपुर में central university of south Bihar का दीक्षांत समारोह आयोजित किया जाने वाला है, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में राष्ट्रपति और इस यूनिवर्सिटी की कुलाध्यक्ष द्रौपदी मुर्मू शामिल होंगी। इस दौरान राष्ट्रपति अपने हाथों से यूनिवर्सिटी के टॉपर्स को डिग्री व पदक देंगी। इस संबंध में यूनिवर्सिटी के कुलपति के द्वारा बताया गया है कि यह हमारे लिए गर्व की बात है कि इस कार्यक्रम का उद्घाटन राष्ट्रपति के हाथों किया जाएगा। उन्होंने बताया कि छब्बीस सितंबर को उन्होंने राष्ट्रपति से मुलाकात की थी और दीक्षांत समारोह में आने का निमंत्रण दिया था, जिसे राष्ट्रपति ने स्वीकार कर लिया था। मालूम हो कि उन्नीस अक्टूबर को होने वाले दीक्षांत समारोह को लेकर छात्र छात्राओं के बीच काफी उत्साह का माहौल बना हुआ है। रक्सौल काठमांडू रेल मार्ग के लिए भारत नेपाल में करेगा इतने करोड़ रुपए का निवेश। भारत सरकार के द्वारा नेपाल में रक्सौल काठमांडू रेल मार्ग पर आने वाले पांच सालों में चार हजार करोड़ रुपए की राशि निवेश करने वाला है, ताकि यह रेल मार्ग बनकर तैयार हो सके और सीमावर्ती शहर रक्सौल को नेपाल की राजधानी काठमांडू से जोड़ा जा सके। बता दें कि इस पूरे रेल मार्ग में इकतीस स्थान पर सुरंग का निर्माण किया जाएगा, तो वहीं अट्ठारह बड़े पुल, एक सौ एक मध्य स्तर के पुल और एक सौ बाईस छोटे पुल का भी निर्माण किया जाएगा। अगर हम कोंकण रेलवे की तरफ से रक्सौल काठमांडू रेल मार्ग के लिए तैयार किए गए रिपोर्ट को देखें तो उसके अनुसार रक्सौल से काठमांडू तक कुल दूरी एक सौ सत्तर दशमलव नौ छह किलोमीटर बताई गई है। बता दें कि रिपोर्ट के आधार पर रक्सौल से शिखरपुर तक नब्बे दशमलव शून्य छह पाँच सिंगल लाइन और शिखरपुर से चोभार काठमांडू तक छियालीस दशमलव सात दो पाँच किलोमीटर की डबल लाइन बनाने की योजना है। इसके साथ ही इस पूरे रेल मार्ग में दो ओवरहेड और सत्रह अंडरपास बनाने की भी योजना बनाई गई है। एक सौ सात साल की हुई पटना यूनिवर्सिटी अंग्रेजों के शासनकाल में वर्ष उन्नीस सौ सत्रह में स्थापित हुई भारत के सात पुराने विश्वविद्यालयों में से एक शानदार इमारत वाला पटना विश्वविद्यालय का एक सौ सात साल पूरा हो चुका है। बता दें कि इस यूनिवर्सिटी के अंदर कई सारे कॉलेज हैं, जिनमें Patna science college, Patna college, BN college, law college, वाणिज्य महाविद्यालय, मगध महिला कॉलेज, ट्रेनिंग कॉलेज, कला एवं शिल्प महाविद्यालय, engineering college, Patna medical college, Patna women's college और आर्ट्स के साथ साइंस के विभिन्न विषयों के स्नातकोत्तर विभागों वाले दरभंगा हाउस शामिल हैं। मालूम हो कि पटना यूनिवर्सिटी अपना स्थापना दिवस तब से मना रहा है जब वह पचहत्तर वर्ष का हो गया था। इस यूनिवर्सिटी से अनेक लोग पढ़कर निकले हैं और कई बड़े-बड़े पोस्ट पर काबिज हुए हैं। अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस के अवसर पर माननीय मुख्यमंत्री का संदेश। अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस के अवसर पर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा सभी को संदेश देते हुए कहा गया है कि हमारी भारतीय संस्कृति एवं संस्कारों के मूल में वृद्धजनों के प्रति प्रेम, आदर एवं सम्मान समाहित है। वरिष्ठ नागरिकों के अनुभव, आशीर्वाद एवं मार्गदर्शन से हमारा परिवार एवं समाज उन्नत व समृद्धिशाली होता है। वर्तमान सामाजिक एवं आर्थिक परिवेश में वृद्धजनों को एकाकीपन एवं अपेक्षा जैसी प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करना पड़ रहा है, जो गंभीर चिंता का विषय है।
इन विषम परिस्थितियों से वृद्धि जन की रक्षा करना तथा उन्हें सम्मान एवं सुरक्षा प्रदान करना हम सभी का नैतिक कर्तव्य है। वृद्धावस्था में आयु जनित दुर्बलता, रुग्णता एवं आर्थिक और क्षमता के कारण उनकी विशेष देखभाल की आवश्यकता होती है। राज्य सरकार वृद्धजनों को सामाजिक, आर्थिक एवं वैधानिक संबल प्रदान कर उनके जीवन को सुखमय बनाने का निरंतर प्रयास कर रही है ताकि वृद्धजन सम्मानपूर्वक जीवन जी सके। इसके तहत सरकार की ओर से राज्य के सभी आय श्रेणी के वृद्धजनों के लिए मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना लागू की गई है, जिससे सभी वृद्धजन लाभान्वित हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस के अवसर पर राज्य के सभी वृद्धजनों को हार्दिक बधाई देता हूं और उनके साथ स्वस्थ एवं सुखमय जीवन की कामना करता हूं। इस अवसर पर वृद्धजनों के प्रति श्रद्धापूर्वक अपना आभार प्रकट करें तथा उन्हें यथोचित सम्मान देने का संकल्प लें। ठाकुर वाले विवाद के बाद हुए बयान को लेकर बोले Manoj jha. आरजेडी सांसद Manoj jha के द्वारा राज्यसभा में ठाकुर को लेकर एक कविता सुनाई गई थी, जिसके बाद राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी बढ़ गई और बयानबाजी तेज हो गई। इसी को लेकर अब Manoj jha के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने कहा कि उस कविता का संदर्भ महिला आरक्षण बिल में पिछड़ों को शामिल करने को लेकर था। उसके बाद लोग मुझे बेतुकी बातें कहने के लिए फोन कर रहे हैं। इस तरह के फोन पिछले बहत्तर घंटे से आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि उस कविता को ओम प्रकाश वाल्मीकि द्वारा उन्नीस सौ इक्यासी में लिखा गया था, जो एक दलित बहुजन चिंतक थे। मैंने उस कविता को पढ़ने से पहले भी कहा था कि इसका किसी विशेष व्यक्ति से कोई संबंध न निकाले। यह ठाकुर मेरे अंदर भी हो सकता है, वह किसी भी जाति धर्म का हो सकता है। उसके बाद मैंने कविता पढ़ी, उसके बाद कुछ प्रतिक्रिया हुई, हमने अपनी तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। जिनको यह नहीं समझना है कि सही मायने में कविता क्या थी, उसके पहले और उसके बाद में क्या कहा, तब जाहिर तौर पर समाज की यह स्थिति है तो मैं क्या करूं। बॉब कट और लिपस्टिक वाली महिला बयान पर आरजेडी नेता ने मांगी माफी। आरजेडी महासचिव अब्दुल बार सिद्दीकी के द्वारा मुजफ्फरपुर में अपने द्वारा दिए गए बयान की अगर संसद में बॉब कट और लिपस्टिक पाउडर वाली महिलाएं आ जाएंगी तो गांव की महिलाओं को कोई हक नहीं मिलेगा, पर माफी मांगी है। उन्होंने कहा कि असल में वह राष्ट्रीय जनता दल के अत्यंत पिछड़ा प्रकोष्ठ की बैठक थी, जिसमें शामिल होने के लिए गाँव देहात से सैकड़ों की तादाद में मां बहनें पहुंची थी। ऐसे में सिर्फ उनको समझाने के लिए मैंने इस भाषा का इस्तेमाल किया था। उन्होंने कहा कि हमने किसी भी महिला को आहत नहीं किया है, लेकिन अगर फिर भी आहत हुई हैं तो उसके लिए हम खेद प्रकट करते हैं। मगर गांव गंवई के लोगों को समझाने के लिए पहले भी सोशलिस्ट नेताओं के द्वारा उनकी भाषा में अपनी बात को रखी जाती थी। कुलदीप यादव को लेकर पूर्व पाक कप्तान ने दिया बड़ा बयान। पाकिस्तान के पूर्व कप्तान इंतखाब आलम के द्वारा पीटीआई से बात करते हुए भारतीय क्रिकेटर कुलदीप यादव को लेकर अपनी बात कही गई है। उन्होंने कहा कि भारत ने जिस तरह से एशिया कप में खेला वह हराने वाली टीम लगती है। उनका स्पिन आक्रमण उत्कृष्ट है। टूर्नामेंट में कुलदीप यादव ने अहम भूमिका निभाई है। वह सभी टीमों के बल्लेबाज का टेस्ट लेंगे। उन्होंने कहा कि जडेजा और कुलदीप एक घातक संयोजन बनाते हैं। कुलदीप एक मैच विनर खिलाड़ी है। मेरी राय में वह इस विश्व कप में सर्वश्रेष्ठ स्पिनर हैं। अब आपके पास अश्विन भी वापस आ गया है। भारत की बल्लेबाजी जिसमें विराट कोहली और रोहित शर्मा जैसे महान खिलाड़ी शामिल हैं, साथ ही इनफॉर्म शुभमन गिल भी मौजूद है। उन्होंने कहा कि मेजबान टीम ट्रॉफी जीतने का प्रबल दावेदार है। वहीं स्पिन आक्रमण पाकिस्तान के लिए चिंता का विषय है।
M S Dhoni the untold story के सात साल पूरे होने पर दिशा ने सुशांत को किया याद। आज एम एस धोनी के अनटोल्ड स्टोरी के सात साल पूरे हो चुके हैं। ऐसे में फिल्म की एक्ट्रेस दिशा पटानी के द्वारा सुशांत सिंह राजपूत को याद किया गया है। बता दें कि दिशा पटानी ने अपने सोशल मीडिया इंस्टाग्राम पर एक स्टोरी शेयर की है, जिसमें उन्होंने दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की एक तस्वीर शेयर की है और साथ ही कैप्शन में लिखा है, सात साल पहले जहां मेरी यात्रा शुरू हुई थी, सभी के प्यार और स्वीकृति के लिए आभारी हूँ। सुशांत, मुझे उम्मीद है कि तुम खुश और शांति में हो। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सुशांत सिंह का निधन चौदह जून दो हज़ार बीस को हो गया था। वहीं इस फिल्म में सुशांत सिंह राजपूत ने क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी की भूमिका निभाई थी। मालूम हो कि यह उस वर्ष की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्मों में से एक बन गई थी, जिसमें कियारा आडवाणी, दिशा पटानी, अनुपम खेर और भूमिका चावला भी लीड रोल में शामिल थी। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव आठ शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल चौरानवे दशमलव पाँच छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच सात रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव दो छह रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, गोनर शर्मा, उमेश ऋषिदेव, राजकिशोर महतो, अनवर करीम खान, मोहम्मद फहीम, रंगीला भान प्रकाश, मोहम्मद सकीर हुसैन, भान प्रकाश मौर्य, धनंजय कुमार, गोलू यादव तलकई, अमित यादव, अमरजीत यादव, अर्जुन राम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, ठनका और वज्रपात के दौरान आप अपनी सुरक्षा कैसे करते हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।